Hello guys, welcome to study Swot. Indian Ocean region में भारत के लिए एक नया खतरा पैदा हो गया है, क्योंकि एक Chinese spy ship Sri Lanka की ओर आ रहा है और ये 11 अगस्त को श्रीलंका के hambantota पोर्ट पर पहुंचेगा। तो आज हम लोग डिस्कस करेंगे कि यह शिप श्रीलंका के hambantota पोर्ट पर क्यों आ रहा है, इसकी कैपेबिलिटी क्या है और भारत को इसे क्या खतरा है। चाइना का जासूसी जहाज yuan wang 5 35 kilometre per hour की रफ्तार से श्रीलंका की ओर बढ़ रहा है। भारत ने इस स्पाई शिप को लेकर श्रीलंका के सामने विरोध दर्ज कराया है। इसके बावजूद श्रीलंका ने इसे hambantota पोर्ट पर आने की अनुमति दे दी है। इंडियन नेवी इस शिप के हर मूवमेंट पर नजर रख रही है। Chinese ship yuan wang 5 13 जुलाई को चाइना के जियांगिंग पोर्ट से रवाना हुआ था और 11 अगस्त को श्रीलंका के hambantota पोर्ट पर पहुंच जाएगा और एक हफ्ते तक श्रीलंका के hambantota पोर्ट पर मौजूद रहेगा। Yuan Wang 5 yuan Wang series का थर्ड जनरेशन ट्रैकिंग शिप है। 2007 में इसे चाइनीज नेवी में इंडक्ट किया गया था। yuan wang 5 सैटेलाइट और मिसाइल ट्रैकिंग सिस्टम से लैस है। चाइना के पास इस तरह के टोटल 7 शिप मौजूद हैं जो हिंद प्रशांत की हर गतिविधि को ट्रैक करते हैं। श्रीलंका के वर्तमान हालात को देखते हुए चाइना इस मौके का फायदा उठाने की कोशिश कर रहा है। श्रीलंका के रक्षा मंत्रालय ने पहले इस चाइनीज शिप के hambantota पोर्ट पर आने की खबरों का खंडन कर दिया था, लेकिन बाद में श्रीलंका ने इसे रेगुलर एक्टिविटी बताकर इस शिप को hambantota पोर्ट पर आने की अनुमति दे दी। श्रीलंका हमेशा से कहता आया है कि वह hambantota पोर्ट का मिलिट्री एक्टिविटी के लिए इस्तेमाल नहीं होने देगा। श्रीलंका के अनुसार यह शिप हिंद महासागर में चाइना के सैटेलाइट को ट्रैक कर रिसर्च करने आया है, लेकिन भारतीय एक्सपर्ट्स के अनुसार चाइना का मकसद भारत की जासूसी करना है। यह शिप एक हफ्ते तक hambantota पोर्ट पर मौजूद रहेगा। इतने दिनों में बहुत सारी महत्वपूर्ण जानकारियां जुटाई जा सकती है। श्रीलंका चाइना के दबाव में इसे एक नॉर्मल एक्टिविटी बता रहा है, जो कि एकदम गलत है। yuan wang 5 एक ट्रैकिंग शिप है। इसके माध्यम से मिसाइल को ट्रैक किया जाता है। इसकी ट्रैकिंग क्षमता 750 किलोमीटर है और यह भारत के तटीय राज्यों की आसानी से निगरानी कर सकता है। भारत के नौसैनिक अड्डे भी इसकी रेंज में आ जाएंगे। hambantota पोर्ट पर पहुंचने के बाद इस शिप की पहुंच भारत के परमाणु केंद्र कुडनकुलम कलपक्कम तक होगी और केरल, तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश के बंदरगाह चाइना के रडार पर होंगे। इस शिप के द्वारा चांदीपुर में स्थित इसरो के लॉन्चिंग स्टेशन की जासूसी भी की जा सकती है। यह पहली बार नहीं है जब चाइना भारत की जासूसी करने की कोशिश कर रहा है। जनवरी 2020 में 5 Chinese research vessel Indian Ocean में देखे गए थे। 2014 में एक चाइनीज न्यूक्लियर सबमरीन श्रीलंका के कोलंबो पोर्ट पर आ गई थी। भारत के विरोध के बाद उस समय श्रीलंका के राष्ट्रीय सुरक्षा सचिव रहे गोटबाया राजपक्षे भारत के एनएसए अजीत डोभाल से मिलने दिल्ली आए थे। 2019 में अंडमान द्वीप के पास एक चाइनीज शिप को भारतीय नौसेना ने खदेड़ दिया था।
श्रीलंका में चाइना की उपस्थिति भारत के लिए बड़ी समस्या बना हुआ है। श्रीलंका के hambantota पोर्ट का निर्माण 2008 में शुरू हुआ था। इसके लिए चाइना ने श्रीलंका को 1.5 अरब डॉलर का कर्ज दिया था। श्रीलंका द्वारा कर्ज न चुकाने पर चाइना ने hambantota पोर्ट को 99 इयर्स के लिए लीज पर ले लिया। चाइना इसका इस्तेमाल मिलिट्री पर्पस के लिए ही करता है। यह चाइना की स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स स्ट्रेटजी का हिस्सा है। इसके माध्यम से चाइना भारत को हिंद महासागर में घेरने की कोशिश कर रहा है। तो ये है इस वीडियो का एंड। आशा करते हैं आप सभी को वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल study swot को सब्सक्राइब करें। Thanks to all of you.